तो बच्चों आज हम बात करेंगे वर्कशीट नंबर 91 के बारे में। सब्जेक्ट आपका मैथ है, क्लास नाइन्थ, जो कि आपको 16 फरवरी को प्रोवाइड किया जाएगा। चैप्टर टू फिर से कंटिन्यू है, बहुपद यानी पॉलिनोमियल, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें वर्कशीट नंबर 58 एंड 59 को फिर से रिवाइज किया गया है। ये भी वर्कशीट मोस्ट इंपॉर्टेंट है टर्म टू के लिए, तो वर्कशीट को आप अच्छे से समझना, सारे क्वेश्चन को अच्छे से समझना, वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना ताकि एक ही बार में समझ में आ जाए। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या, टोटल छः क्वेश्चन है इसमें। इसमें हमें x cube minus y cube का मान ज्ञात करना है। तो देखते हैं, पहले इसको सोल्व करते हैं। आंसर वन। तो बच्चों आंसर नंबर वन में देखो एक्स बटे वाई प्लस वाई बटे एक्स है। तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे, बराबर माइनस एक है, तो देखो तिरछा गुणा करेंगे, एक्स एक्स का गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस पे प्लस लगा दिया, फिर वाई वाई का गुणा होगा तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, बटे नीचे को नीचे से गुणा कर लेंगे यानी वाई एक्स का होगा तो एक्स वाई हो जाएगा, बराबर माइनस एक फिर से लिख दिया गया। आगे बटे एक लगा के फिर से तिरछा गुणा करेंगे तो x square plus y square का एक से करेंगे तो यही आएगा, इधर एक्स वाई का माइनस एक से गुणा होगा तो माइनस एक्स वाई हो जाएगा। तो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, x cube minus y cube की। तो बराबर इसका फॉर्मूला होता है, हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, x minus y, x cube minus y cube का फॉर्मूला होता है, ध्यान में रखना, एक्स माइनस वाई ब्रैकेट में और इस ब्रैकेट में x square plus x y plus y square. आगे x minus x cube minus y cube बराबर इधर एक्स माइनस वाई सेम रहेगा, इधर देखो x square plus y square, इन दोनों की जगह ये किसके बराबर है, माइनस एक्स वाई के, तो यहाँ पर माइनस एक्स वाई लिख दिया गया। समझ में आया, x square plus y square की जगह माइनस एक्स वाई लिख दिया गया और फिर प्लस जो एक्स वाई बचा फिर से प्लस एक्स वाई लिख दिया गया। अब इधर x cube minus y cube बराबर एक्स माइनस वाई लिखा गया, इसमें से ये माइनस में है सेम, ये प्लस में है, प्लस माइनस माइनस कितना आएगा, घटेगा तो जीरो हो जाएगा, जीरो आ गया। फिर जब इसको हम जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो आएगा, मतलब कि x cube minus y cube की वैल्यू क्या निकलेगी, जीरो। क्लियर है, ठीक है। यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई किया गया है और यहाँ पर x square plus y square पर माइनस एक्स वाई रखा गया क्योंकि इसके बराबर है। आंसर वन समझ में आया। अब देखते हैं question number two. Question number two, question number two है कह रहा है कि एक्स माइनस वाई का होल क्यूब का विस्तारित रूप लिखिए। विस्तारित रूप का मतलब यहाँ पर है फॉर्मूला लिखना, वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखो आंसर में क्या लिखोगे, आंसर नंबर टू में क्या लिखोगे। तो बच्चों आंसर नंबर टू में क्या लिखोगे, देखो x माइनस वाई का होल क्यूब बराबर फॉर्मूला होता है x cube minus three x square y plus three x square three x y square minus y cube, ठीक है ना। ये आपका फॉर्मूला है, इसका विस्तारित रूप हो गया। या फिर देखो x cube y cube minus के साथ आगे कर सकते हो, बाकी ये चीज़ें इसके पीछे लगा सकते हो, तब भी आपका राइट है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको केवल इसमें फॉर्मूला अप्लाई करना है, इसका विस्तारित रूप हो जाएगा किसका, एक्स माइनस वाई का होल क्यूब। क्लियर है। तो ये आपका आंसर नंबर कौन सा हो गया, सेकंड। अब देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
तो बच्चों आंसर आंसर नंबर सेकंड हो गया, क्वेश्चन थर्ड देखो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये आपका, इसमें देखो क्या कह रहा है कि मान ज्ञात करना है। तो देखो इस क्वेश्चन में आपको एक चीज़ समझना है, क्वेश्चन में थोड़ी मिस्टेक है, ठीक है ना, क्योंकि फॉर्मूला अप्लाई करने पर ये सेम निकलेगा नहीं। यहाँ पर जो तिहत्तर लिखा है ना, यहाँ पर सत्रह होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सत्रह। ये चीज़ ध्यान में रखना। अब इसको सोल्व करते हैं, सत्रह आप कर लेना, ठीक है ना। आंसर थ्री देखो। तो बच्चों आंसर नंबर थ्री में देखो ध्यान से क्या करना है आपको। देखो स्टार्टिंग में ऊपर जो लिखा है तिरासी क्यूब प्लस सत्रह क्यूब, इधर हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। फॉर्मूला ध्यान में रखना, अभी क्वेश्चन फर्स्ट में भी यूज़ हुआ। यहाँ पर प्लस वाला लगेगा A cube plus B cube, तो ये होता है ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, और दूसरे ब्रैकेट में होता है बच्चों A square minus A B plus B square. तो देखो ए प्लस बी, क्योंकि इस फॉर्म में तो ये लिखा हुआ है, तो A plus B, A plus B में क्या होगा तिरासी प्लस सत्रह, क्योंकि ए पर तिरासी है बी पर सत्रह है। फिर ब्रैकेट में ए स्क्वायर यानी तिरासी का स्क्वायर माइनस ए बी मतलब सत्रह गुणे कितना तेरह, ब्रैकेट लगा दिया गया। फिर प्लस बी का स्क्वायर यानी सत्रह का स्क्वायर, इस फॉर्मूले पर इसको ऊपर वाले को यहाँ पर फिल किया गया, ठीक है ना, यहाँ पर रखा गया इसको, इसकी वैल्यू रखी गई। नीचे देखो, नीचे कुछ नहीं किया गया, नीचे सेम मैंने लिख दिया है, बस एक करेक्शन किया है। यहाँ पर इन्होंने तिहत्तर लिखा था ना सत्रह पर, तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया सत्रह, मैंने बताया वहाँ पर मिस्टेक है। तो इससे क्या होगा, देखो ऊपर का ये सेम निकल रहा है, ये सेम निकल रहा है, ठीक है ना, ये कट जाएगा पूरा। ऊपर का फिर से देखो ये पूरा सेम निकल रहा है, ये वाला पार्ट और ये पूरा पार्ट नीचे का सेम है, तो ये कट जाएगा। ऊपर क्या बचेगा तिरासी प्लस सत्रह, तिरासी प्लस सत्रह फिर से लिखेंगे, दोनों को ऐड करेंगे यानी कि जोड़ेंगे तो सौ आ जाएगा आंसर, आंसर नंबर थ्री। फिर से देखो ऊपर जो क्वेश्चन है इस पर ये फॉर्मूला अप्लाई किया गया क्योंकि इसके फॉर्म में है, तो ए प्लस बी ये बना और A square minus A B plus B square ये बना, तो ऊपर नीचे सेम ये निकल जाएगा, तो ये दोनों कट जाएंगे ऊपर नीचे के, तिरासी प्लस सत्रह बचेगा, इनको जोड़ेंगे सौ आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। और एक चीज़ यहाँ पर आप ऐसे ब्रैकेट लगा देना, ठीक है ना, और यहाँ पर सत्रह करना है, यहाँ पर सत्रह लिख लो ऐसे ही। क्वेश्चन में तिहत्तर लिखा है, तिहत्तर में गलती है, तिहत्तर गलत लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये आपका आंसर नंबर थर्ड हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर, तो क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है आठ वाई क्यूब माइनस एक सौ पच्चीस एक्स क्यूब का गुणनखंड कीजिए। तो इसका आंसर देखो आंसर नंबर फोर। तो बच्चों आंसर नंबर फोर में देखो आठ वाई क्यूब माइनस एक सौ पच्चीस एक्स क्यूब, तो देखो आठ किसका है, देखो वर्गमूल किसका है, सॉरी घनमूल किसका है, दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है ना, दो दूना चार दूना आठ, तो यहाँ पर दो वाई के क्यूब लिख सकते हैं। एक सौ पच्चीस किसका घनमूल है, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच एक्स क्यूब, ठीक है ना, ध्यान में रखना। फिर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, फॉर्मूला अपने दिमाग में रखो, याद करो, A cube minus B cube बराबर होता है A minus B, A square plus A B plus B square. A पर आपका क्या मिला, ए पर आपका दो है, बी पर पाँच एक्स है, ए पर दो वाई है, पूरा बोलो, ए पर दो वाई है, बी पर पाँच एक्स है, तो ए माइनस बी दो वाई माइनस पाँच एक्स। आगे सोल्व करेंगे, ए स्क्वायर दो वाई का स्क्वायर ए बी, तो दो वाई गुणे पाँच एक्स और बी का स्क्वायर, बी पर पाँच एक्स है, पाँच एक्स का स्क्वायर। आगे सोल्व करेंगे तो ये सेम लिखेंगे, दो वाई का स्क्वायर मतलब दो वाई गुणे दो वाई, इसको दो बार तोड़ेंगे यहाँ पर तो दो दूना चार वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस दो पंचे दस एक्स वाई ये हो जाएगा, पाँच इस पाँच एक्स का स्क्वायर है ना, तो पाँच एक्स गुणे पाँच एक्स, दो बार इसको भी तोड़ेंगे तो पाँच को पाँच से गुणा करेंगे पच्चीस एक्स स्क्वायर ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? फॉर्मूला ध्यान में रखना, ए पर दो एक्स दो वाई रखा गया, बी पर पाँच एक्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है x plus y cube minus x cube plus y cube का गुणनखंड कीजिए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर देखते हैं। आंसर नंबर फाइव देखो तो बच्चों, आंसर नंबर फाइव में देखो, इधर हमने लिख दिया सेम, कुछ किया नहीं है। इधर x cube plus y cube, इधर फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। देखो ध्यान से, इसकी जगह इसका फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो x cube plus y cube बराबर होता है एक्स प्लस वाई, फिर ब्रैकेट में x square plus x y plus y square, formula ये होता है। तो इसका फॉर्मूला अप्लाई कर दिया इसकी जगह, ये ध्यान में रखना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो इधर देखो, इन दोनों में, इन दोनों में देखो, इन दोनों में कॉमन किया एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई से जब इसको डिवाइड करेंगे तो एक्स प्लस वाई स्क्वायर होगा ना, क्योंकि ये क्यूब है तो क्यूब से एक कट जाएगा तो कितना आएगा, स्क्वायर आएगा, और फिर यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, ये इससे कट जाएगा, इससे इसको डिवाइड करेंगे तो ये दोनों कट जाएंगे। फिर से देखो, इन दोनों में, इन दोनों में कॉमन किया गया x plus y, x plus y से इसको डिवाइड करोगे तो ये तीन बार यानी क्यूब है, तो यहाँ पर स्क्वायर दो बार बचेगा, और फिर इससे इसको भी डिवाइड करेंगे तो कट जाएगा, अगला नंबर सेम ऐसे लिख देंगे, ठीक है ना। आगे क्या करेंगे, फिर से देखो आगे क्या करेंगे, ये सेम लिखेंगे, इधर x प्लस वाई का स्क्वायर है ना, होल स्क्वायर है, तो यहाँ पर फॉर्मूला स्क्वायर इसकी, इसकी मतलब फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये क्या है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, x square plus two x y plus y square, इस पर रखा गया, यहाँ पर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर फार्मूला लगाया गया, एक्स स्क्वायर प्लस दो x y plus y square ये बनता है, ठीक है। फिर आगे माइनस पर माइनस, एक्स स्क्वायर पर एक्स स्क्वायर, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस हो जाएगा एक्स वाई, फिर माइनस प्लस यहाँ हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर। आगे सेम फिर से आ गया, यहाँ पर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर लगाया गया, ध्यान में रखना। अब सेम कट जाएगा, देखो एक्स स्क्वायर प्लस का माइनस का कट गया, वाई स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का कट गया। अब ये देखो ध्यान से, ये दो एक्स वाई है और ये एक एक्स वाई है, सेम है ना, तो ये दोनों जुड़ जाएंगे, कितने हो जाएंगे, तीन एक्स वाई, स्टार्टिंग वाला फिर से लिख लिया गया, ये आपका आंसर हो गया। या फिर लिख सकते हो तीन एक्स वाई आगे लगा दो, इसको इसके साथ में लगा दो, ऐसे भी लिख सकते हो। ये आंसर नंबर फाइव हो गया, क्लियर है। अब आगे देखो question number six, question number six है उपयुक्त सर्वसमिका का उपयोग करके अट्ठानबे की पावर तीन का मान ज्ञात कीजिए। तो आंसर नंबर सिक्स देखो और ये लास्ट है। तो आंसर नंबर सिक्स में अट्ठानबे का क्यूब है ना, तो हम लिख सकते हैं सौ माइनस दो, क्योंकि सौ में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा, नाइन्टी एट ही आएगा। क्यूब लगा दिया। अब फॉर्मूला अप्लाई करेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब वाला, तो a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. तो ए पर आपका सौ है, बी पर कितना है, दो है, तो ए पर सौ के क्यूब, बी पर दो का cube, three A square B, तो थ्री सौ का स्क्वायर दो, फिर थ्री ए पर सौ, बी पर दो का स्क्वायर, ठीक है ना। सेम फॉर्मूले पर इसकी वैल्यू रखी गई। ए पर आपको सौ रखना है, बी पर आपको दो रखना है, ध्यान से देखो, ठीक है ना। इसकी वैल्यू रख दी जाएगी। सौ को मतलब तीन बार तोड़ेंगे क्यूब है ना, तो सौ गुणे सौ गुणे सौ कितना आ जाएगा, एक के आगे छः जीरो आ जाएंगे। फिर दो को भी तीन बार तोड़ेंगे तो दो गुणे दो गुणे दो, दो दो चार चार आठ ही हो जाएगा, चार दूना आठ, ठीक है ना। फिर तीन और सौ को दो बार तोड़ेंगे तो ये आएगा तीन गुणे सौ को दो बार लिखना है, सौ गुणे सौ और गुणे फिर से दो है, इनको गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा साठ हज़ार। फिर इसको भी तोड़ेंगे तो तीन गुणे सौ है गुणे दो, दो बार लिखना है, इसको गुणा करेंगे दो दो चार तीन बारह और डबल जीरो लग जाएगा बारह सौ, ठीक है। अब देखो ध्यान से, इसमें हम ये प्लस का नंबर जोड़ देंगे, इतना आ जाएगा, ये दोनों माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, ये इतना आ जाएगा, फिर इसमें से इतना घटा देंगे तो आ जाएगा हमारा चौरानवे हज़ार इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, नौ लाख इकतालीस हज़ार एक सौ बानवे हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। नौ लाख इकतालीस हज़ार एक सौ बानवे आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये प्लस का, ये प्लस का एक साथ जुड़ेगा, इतना आ जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस दोनों जुड़ेंगे, इतना आ जाएगा, फिर माइनस करेंगे तो नौ लाख इकतालीस हज़ार एक सौ बानवे आंसर आ जाएगा। ये आंसर नंबर सिक्स हो जाएगा। इसी के साथ आपकी वर्कशीट कंप्लीट हो जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.